Smoky chicken with silky smooth gravy. ढाबे और रेस्टोरेंट से भी कई गुना बेहतरीन ये रेसिपी घर पे आसानी से तैयार हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम, welcome to SK kitchen and vlogs. Friends, आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ silky smooth gravy के साथ बटरी चिकन। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है एक किलो चिकन। इसको वॉश करके ड्रेन कर लेंगे और अब इसमें ऐड कर देंगे चार टेबलस्पून दही, ऐड कर देंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया, ज़ीरा, काली मिर्च, हल्दी, लाल मिर्ची, कश्मीरी लाल मिर्च और नमक ऐड कर देंगे। अब ऐड कर देंगे आधा लेमन का जूस। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, मैरिनेट कर देंगे। वक्त है ना तो मैरिनेट करके रख दें, बहुत ही जायकेदार ये रेसिपी तैयार होगी। तो अब हमने पैन में ले लिया है बटर और थोड़ा सी दो टीस्पून ऑयल भी ले लेंगे। इसमें ले लेंगे जावित्री, दालचीनी, बड़ी इलायची, हरी इलायची, दो लौंग। हल्का सी सौते करेंगे पंद्रह सेकंड के लिए। अब ऐड कर देंगे दो लंबी स्लाइस में कटी हुई प्याज, बड़े बड़े पीसेस में कट करके प्याज ऐड कर देंगे। तीन से चार टमाटर, हरी मिर्ची और दस से बारह काजू के पीसेस ऐड कर देंगे। आधा टीस्पून नमक ऐड कर देंगे इसमें और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको सॉफ्ट करना है एकदम, हमें इसको लाल नहीं करना है। तो इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ही हमने इसको दो से तीन मिनट के लिए पका लिया था। उसके बाद पानी ऐड करेंगे, ढक देंगे और एकदम सॉफ्ट हो जाने तक इसको पका लेंगे। उसके बाद ठंडा करना है और ब्लेंडर में ऐड करके इसको फाइन सा पेस्ट बना लेना है। तो अभी हमारी जो टमाटर और प्याज है वो गल गए हैं, तो ब्लेंडर में ऐड करके इसकी प्यूरी बना लेंगे। पैन में ऐड करेंगे ऑयल और थोड़ा सी बटर भी ऐड कर देंगे एक क्यूब। और अब जो हमने चिकन की पीसेस रखे थे मैरिनेट करके, उसको इसमें फ्राई करना है। तो शैलो फ्राई कर लेंगे। एक साइड से जब कलर आ जाए तो दूसरी साइड से इसको टर्न करेंगे, मीडियम फ्लेम पे करेंगे। अच्छे से इसमें गोल्डन कलर आ जाए और दोनों साइड से ये लाल हो जाने तक इसको फ्राई कर लेंगे। दूसरे पैन में हमने ले लिया है बटर का क्यूब और इस पर थोड़ा सी ऑयल भी ऐड करेंगे और अब ऐड कर देंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। सौते करेंगे इसको एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। और अब जो हमने प्यूरी बनाई थी उसको हम छान लेंगे ताकि ये एकदम silky स्मूथ हो जाए। तो इसके लिए छान लेना बेहतर होता है। अगर आप बिना छाने भी बनाएंगे तो भी चलेगा, बट रेस्टोरेंट और ढाबा में एकदम silky smooth gravy होती है, तो इसके लिए हम इसको छान लेंगे। तो हमने इसको छान लिया है अच्छे से और अब जो हमने अदरक लहसुन का पेस्ट हम इसको हम बना रहे थे वो तैयार है। तो अब इसमें ऐड कर देंगे धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, ज़ीरा, हल्दी ऐड कर देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे।
तो हमने एक मिनट के लिए मसाले को भून लिया है और अब इसमें हमने जो प्यूरी तैयार की थी वो इसमें ऐड कर देंगे। बाउल को क्लीन करके हमने पानी भी ऐड कर दिया है आधा कप। अच्छे से मिक्स कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो चलाते हुए हमने प्यूरी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। एकदम silky smooth gravy तैयार होती है हमारी ये। अब टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। याद रखिए कि हमने नमक पहले भी ऐड किया था तो उसी हिसाब से अभी ऐड करें। हमने थोड़ा सी टमाटो केचप ऐड कर दिया है इसमें लगभग दो से तीन टीस्पून। आप चाहे तो उसकी जगह शुगर भी ऐड कर सकते हैं। रेस्टोरेंट तो ढाबा में ना थोड़ा सी मीठापन होता है इसमें Butter Chicken में, तो इसके लिए हमने थोड़ा सी टमाटो केचप ऐड कर दिया है। इसमें मिल्क क्रीम ऐड कर देंगे एक कप और ऐड कर देंगे कसूरी मेथी क्रश करके। और अब जो हमने फ्राई किया हुआ चिकन था वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी हमने फ्लेम को हाई पे रखा है, तो इस चिकन को हमने gravy में अच्छे से पका लेना है। तो मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक इसी तरह हम पका लेंगे। अच्छे से पहले मिक्स कर लें इसको। अब इसमें अच्छा सा बॉईल आ गया है, अच्छे से मिक्स हो गई है और मसाले के साथ चिकन अच्छे से पक चुका है। इसमें ऑयल भी अच्छा सा रिलीज़ हो गया है और Butter Chicken तैयार है। एकदम silky smooth gravy हमारी तैयार हुई है और ढाबा और रेस्टोरेंट से कई गुना बेहतरीन ये रेसिपी तैयार होती है घर पे। हरा धनिया ऐड करें और अब ये सर्व करने के लिए Butter Chicken हमारा तैयार है। तो देखिए कितनी अच्छी silky smooth gravy तैयार हुई है। इसको आप तंदूरी रोटी, नान, पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं, राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की तैयार होती है। तो अब ये जब तैयार हो गई है तो अब हम इसको चारकोल को हमने पहले ही गर्म करने के, के लिए रख दिया था। तो अब कोयला इसमें ऐड करेंगे और ये स्मोकी फ्लेवर देने के बाद ज़बरदस्त सा ढाबा स्टाइल तैयार हो जाएगा हमारा Butter Chicken. तो सात से आठ मिनट के लिए हमने इसी तरह छोड़ दिया है इसको। और अब ये देखिए बहुत ही मज़े की हमारी रेसिपी तैयार हुई है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल फ्लेवर हो जाएगा ये करने से। तो अब हमारी gravy एकदम तैयार है। तो चेक कीजिए इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है और ढाबाज और रेस्टोरेंट्स में बिल्कुल ये इसी तरह गाढ़ी सी होती है। तो आप अपने हिसाब से कंसिस्टेंसी इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की रेसिपी तैयार हुई है, तो ज़रूर से रेसिपी ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। तो चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। Take care, thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।